Hello everyone, welcome to this video and मेरा नाम है अमन त्रिवेदी और इस video सीरीज में हम बात कर रहे हैं english for SSC exams के बारे में। तो पिछले video में हमने SSC gd 2023 के एग्जाम्स में जितने भी error detection के क्वेश्चंस पूछे गए थे उनका डिस्कशन किया था। इस video में हम उसी को एग्जाम के error correction के क्वेश्चंस का डिस्कशन करने वाले हैं। ठीक है, तो अगर आप SSC gd या mts की एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तब तो ये वीडियोस आपके लिए हैं ही, साथ ही साथ अगर आप किसी भी एसएससी के एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो भी आपके लिए हेल्पफुल हैं। ठीक है, अगर आपको आते हैं कंसेप्ट तो आप इस video को 1.25 पे या 1.5 पे देख सकते हो। ठीक है, बाकी चीजों को जितना पॉसिबल हो सकता है उतना मैं एक्सप्लेन करते हुए चल रहा हूं। और अगर आपको लग रहा है कि नहीं समझ आ रहा है, बहुत कुछ मिसिंग है, तो इसका मतलब आपने कोर्सेज नहीं देखे, क्योंकि जितने भी कंसेप्ट यहाँ सीख रहे हो आप सब कोर्स में कवर है, तो आप कोर्स जरूर देखो अगर नहीं देखा है तो डिटेल्ड। ठीक है, तो हम अब error correction के क्वेश्चंस को डिस्कस करने वाले हैं। <clears throat> कह रहा है purchasing new purchasing furniture at a low cost could not involve abandoning design or quality. ठीक है, कह रहा है कि purchasing furniture at a low cost could not involve. आपने यहां पर यूज किया है कुड का। ठीक है, ऑप्शंस में have not है, have not done regretting, should not entail sacrificing, can not force forgetting and did not provoke compromising. हाँ जी, तो क्या सही जवाब होगा इसमें? आपको रिप्लेस करना है could not involve abandoning design और क्वालिटी को, इसमें से किस ऑप्शन से आप रिप्लेस कर सकते हो? क्या लिखा है? Purchasing furniture at a low cost could not involve. तो हाँ, तो क्या कह रहा है कि अगर आप लो कॉस्ट पे फर्नीचर परचेज करते हो, कहना चाह रहा है वो कि यदि आप लो कॉस्ट पे फर्नीचर परचेज करते हो तो क्या नहीं होना चाहिए। बेसिकली कहना वो बस ये चाहता है कि could not involve design और क्वालिटी। वो ये कहना चाह रहा है कि यदि आप लो कॉस्ट पे फर्नीचर परचेज करते हो तो आपको डिजाइन और क्वालिटी से कॉम्प्रोमाइज नहीं करना चाहिए। ठीक है, एक तरीके से ये एडवाइस की बात कर रहा है। आप यहां पर यूज कर रहे हो कुड को। कुड क्यों क्या बताता है? कुड बताता है आपका, could use कर होता है आपकी फिजिकल एबिलिटी बताने के लिए, फिजिकल एबिलिटी बताने के लिए इन पास्ट। ठीक है, could use होता है आपका फिजिकल एबिलिटी बताने के लिए इन पास्ट। ठीक, तो ठीक है, पास्ट में फिजिकल एबिलिटी बताने के लिए आप कुड का प्रयोग करते हैं, तो सकता था के सेंस में। ठीक है, इसके अलावा could you could you move a bit, तो किसी से रिक्वेस्ट करने के लिए भी आप कुड का प्रयोग करते हैं। लेकिन किसी को सलाह देने के लिए।
या फिर एडवाइस देने के लिए आप किसका प्रयोग करते हैं? शुड का प्रयोग करते हैं। ठीक है, शुड का प्रयोग करते हैं। और आप यहाँ यही कहना चाह रहे हो कि अगर आप सस्ते दाम पे फर्नीचर खरीदना चाहते हो तो आपको डिजाइन और सस्ते दाम पे फर्नीचर खरीदने का मतलब ये नहीं कि आप डिजाइन या फिर क्वालिटी से सेक्रीफाइस करो। ठीक, तो did not provoke, provoke compromising मतलब नहीं होगा, did not did not provoke compromising का मतलब नहीं होगा, तो ये गलत हो जाएगा। एंड नॉट फोर्स फॉरगेटिंग में नहीं होगा, कैन भी आपकी एबिलिटी बताने के लिए है, हैव नॉट डन रिग्रेटिंग भी नहीं होगा। आंसर हो जाएगा हमारा शुड नॉट एंटेल सेक्रीफाइसिंग, मतलब सस्ते दामों पर फर्नीचर खरीदना should not entail sacrificing design और quality. It should not entail sacrificing design और क्वालिटी। डिजाइन और क्वालिटी से कॉम्प्रोमाइज करना नहीं, मतलब इट डजंट मीन कि आप डिजाइन या फिर क्वालिटी से सेक्रीफाइस करो। ठीक है, तो ये एक प्रकार की एडवाइस है, एडवाइस को एक्सप्रेस करने के लिए आप शुड का प्रयोग करते हैं, इसलिए यहाँ पर शुड ही सही है। ठीक, नेक्स्ट कहता है I regarded my brother on passing his graduation exam. आपका भाई ने ग्रेजुएशन एग्जाम पास किया तो आप उसे क्या करोगे? आप उसे बधाइयाँ दोगे। तो नो टोड नहीं होगा, डिस्पैरेज्ड मतलब निंदा करना या किसी को नीचा दिखाना वो नहीं होगा, फ्लैटर्ड चापलूसी करना नहीं होगा, आप उसे कॉन्ग्रेचुलेट करोगे। तो आंसर हो जाएगा congratulated. I congratulated my brother on passing his graduation examination. अगले आगे कहता है baldness is quite very usual among youngsters these days. कह रहा है बाल्डनेस जो है वो काफी यूजुअल है, ठीक है, इज क्वाइट वेरी यूजुअल। तो quite is quite very usual among youngsters, आपको इसे रिप्लेस करना है। ऑप्शंस में नो सब्स्टिट्यूशन नहीं दिया, आपको रिप्लेस करना ही है। तो हैपनिंग श्योरली नहीं, बाल्डनेस इज हैपनिंग श्योरली जरूरी नहीं है हो रहा हो। Having very certain among, having very certain, having सही नहीं होगा क्योंकि हैव का प्रयोग हम पोजीशन बताने के लिए करते हैं और हैविंग का प्रयोग हम कुछ खा पी रहे होते हैं तो करते हैं या पार्टी वगैरह कर रहे होते हैं। जैसे I am having party today या I am having pizza right now, तो कुछ खाने पीने के सेंस में हैविंग का प्रयोग करते हैं, बट कुछ होने के लिए आप हैविंग का प्रयोग नहीं करते हैं। इस, ठीक है, hitting very severely, it's not hitting, हो रहा है, गंजापन हो रहा है, हिट नहीं कर रहा है कुछ, तो क्या हो जाएगा, baldness is getting very common. ठीक है, तो आंसर आ जाएगा फर्स्ट हमारा baldness is getting very common among youngsters these days, तो आंसर इज फर्स्ट। ठीक, Next, her lively demeanour makes her the ideal choice for this job. Lively मतलब एकदम खिला हुआ, बहुत ही full of energy, full of liveliness उस सेंस में आता है, ठीक है। ऑप्शन देखिए, ग्लूमी, ड्रियरी। ग्लूमी और ड्रियरी कैसे हैं? ग्लूमी और ड्रियरी मेक्स हर, और इस जॉब के लिए आइडियल चॉइस, तो ग्लूमी और ड्रियरी क्या है, आपस में सिनोनिम है एक दूसरे के, और इनका मतलब क्या होता है, बहुत ही बोरिंग या डल या फिर मनहूसियत वाला सेंस, ठीक है। या तो बहुत ही डल, डल हो या बहुत ही बोरिंग हो या मनहूसियत वाला सेंस हो, तब आप ग्लूमी या फिर ड्रियरी का प्रयोग करते हो, ठीक है। अब लिखा है स्लिमी या ग्रेनी, तो स्लिमी मतलब बहुत ही स्लिम है वो, हर स्लिमी डिमीनियर, स्लिमी डिमीनियर मतलब बहुत दुबली पतली है, तो ये स्लिमी मतलब हो जाता है आपका बहुत दुबला पतले के सेंस में। तो दुबले पतले की बात मतलब आप किसी के फिजिकल अपीयरेंस पे यहाँ पे जब आप, अब जब आप बोलते हो कि, जब आप बोलते हो कि, अ, स्लिमी, तो स्लिमी मतलब हो जाएगा कि दुबला पतला। तो आप किसी के दुबले पतले के बॉडी के स्ट्रक्चर से आप कुछ खास मतलब नहीं रखोगे, ठीक है। या स्लिमी का मतलब जैसे स्लाइम होता है, स्लाइम आपने देखी है, वो किसी भी तरह के तरीके से आपका शेप ले लेती है, ठीक है। तो स्लिमी उस सेंस में आपका मतलब हो जाता है कि बहुत फ्रेंडली है, ठीक है। कैसा है, बहुत फ्रेंडली है, ठीक है। तो स्लिमी का मतलब बहुत फ्रेंडली या प्लीजेंट बिहेवियर हो जाता है, फ्रेंडली या फिर प्लीजेंट बिहेवियर, ठीक है, फ्रेंडली या फिर प्लीजेंट बिहेवियर के सेंस में आएगा। स्लाइम जैसे होता है ना, अक्सर वीडियोस में देखा होगा, स्लाइम होता है जो रेत टाइप की रहती है, वो किसी भी शेप में आ जाती है, तो ऐसा बिहेवियर जो सबके साथ घुल मिल जाए। ग्रेनी हो जाता है बहुत ही रफ टेक्सचर वाला, ठीक है। ग्लूमी और ड्रियरी का, सॉरी अच्छा ये मैं, आई एम सॉरी, मैंने आपको ये सिनोनिम बताया, जब मैं सिनोनिम बता रहा था तो मैं इसको ड्रियरी पढ़ रहा था, मुझे लगा ये ड्रियरी लिखा हुआ है, अभी जस्ट मैंने देखा ये ड्रीमी लिखा हुआ है, तो ड्रीमी तो मतलब ड्रीम से रिलेटेड हो गया, मतलब सपनों का सौदागर वाली चीज है ना कि ड्रीमी है मतलब बिल्कुल सपनों से जैसा है, तो ड्रीमी उस सेंस में आ जाता है। ग्लूमी या फिर ड्रियरी मतलब हो गया कि जो कम बातचीत करता है, लोगों से बहुत ज्यादा घुलता मिलता नहीं है, उसे कहते हैं आप ग्लूमी, ठीक है। सो ग्लूमी मतलब हो गया जो बहुत कम मिलता घुलता मिलता है, लोगों से कम बातचीत करता है, उसे आप कहते हैं ग्लूमी, क्योंकि बोरिंग हो गया। तो अब यहाँ लिखा है lively demeanour makes her the ideal choice for this job, तो इसका जो आंसर दिया गया है वो ग्लूमी दिया है। अब मुझे थोड़ा सा ये डाउट है इसमें कि शायद ये क्वेश्चन होगा उसमें इन्होंने एंटोनिम लिखने को बोला होगा, ठीक है, क्योंकि मुझे ये क्वेश्चन एक तरीके से पूरी टाइप्ड फॉर्मेट में मिले तो मुझे क्वेश्चन पेपर तो मैंने नहीं देखा है, तो इस वजह से मुझे ऐसा लगता है कि आपको इसमें एंटोनिम मार्क करना होगा तभी इसका आंसर ग्लूमी हो सकता है। अदरवाइज इसमें ग्लूमी तो अगर अगर एंटोनिम नहीं मार्क करना था तो फिर ग्लूमी का मुझे सेंस नहीं समझ में आता है। ठीक है, तो आंसर जो दिया गया है वो ग्लूमी दिया है, बट आ, क्योंकि लाइवली हो गया जो बहुत ही मित्रवत है, बहुत ही आ, मतलब लाइफ फुल ऑफ लाइफ है, लाइवली एटीट्यूड, मतलब एकदम बढ़िया से लोगों से मिलना जुलना अच्छा हो, तो इन that case तो स्लिमी होना चाहिए था। ठीक है, क्योंकि ये इसका करेक्ट सिनोनिम हो सकता है, not necessarily not necessarily कि है, मतलब कहीं लाइवली लिखा हो तो तुम स्लिमी लिख दो, नहीं, लेकिन अगर आप प्रोबेबिलिटी देखो तो स्लिमी हो सकता है, लेकिन ग्लूमी तो कतई नहीं हो सकता है। बट अगर ये आंसर दिया है तो शायद एंटोनिम मार्क करना होगा। तो मैं आपको क्वेश्चन मीनिंग समझा दिया है, क्वेश्चन जो एग्जैक्ट है वो मुझे नहीं पता है, तो I can not guarantee the answer for this. ठीक है, अगर आपको सिनोनिम मार्क करना है तो स्लिमी फिर ठीक होगा। Next, the turtle can live in water as well as land. तो टर्टल वाटर में रह सकता है, साथ ही साथ लैंड में भी रह सकता है। ठीक है, अब देखिए यहां पर आपने लिखा इन वाटर, पानी के अंदर रहेगा और लैंड के अंदर रहेगा। अगर आपने एक बार प्रीपोजिशन लगाई है तो यही प्रीपोजिशन इसे भी क्वालिफाई करती है। तो क्या दूसरी जगह पर भी सेम प्रीपोजिशन आएगी? नहीं, पानी के जमीन के अंदर थोड़ी रहेगा, जमीन के ऊपर रहेगा, तो उसके लिए करेक्ट प्रीपोजिशन क्या हो जाएगी? ऑन। तो इसलिए ये नहीं होगा, ऑल्सो नहीं होगा, ये नहीं होगा, आंसर हो जाएगा third, as well as on land. ठीक है, तो answer is the turtle can live in water as well as on land. Once in a year, the management of the institute surveys the whole situation. Once in a year, साल में एक बार, the management of the institution जो होता है वो क्या करता है? सर्वे करता है, सर्वे करता है। ठीक है, अब सर्वे के लिए आपको इनमें से ऑप्शंस दिए गए हैं, इससे आपको एक ऑप्शन मार्क करना है। कम्स टू द फ्रंट मतलब सामने आना, परप्लेक्स्ड विथ मतलब कंफ्यूज्ड हो जाना, मेक्स अ मार्क मतलब अपना निशान छोड़ना, और टेक स्टॉक ऑफ सिचुएशन मतलब जायजा लेना। तो सर्वे करता है यानी जायजा लेता है, तो जायजा लेने के लिए जो करेक्ट वर्ड है वो क्या है? टेक स्टॉक ऑफ। तो यही ईडियम होता है, टेक स्टॉक ऑफ, स्टॉक ऑफ का मतलब होता है जायजा लेना। ठीक है, चलो। The students were boring by the lecture delivered on environmental issues. Environmental issues पे जो लेक्चर डिलीवर हुआ, स्टूडेंट्स उससे बोर हो गए। तो वर बोरिंग नहीं, दे वो बोर हो गए, तो स्टूडेंट्स बोर हो गए। ठीक है, तो वर बोरिंग नहीं, क्या हो जाएगा? वर बोर्ड।
ठीक है, क्योंकि जो सब्जेक्ट है वो कैसा है, पैसिव है, क्योंकि लेक्चर डिलीवर किया किसी और ने, तो students were bored, students bored हो गए, students were bored by the lecture delivered on environmental studies. ठीक है, स्टूडेंट्स अभी भी पैसिव हैं, वो अपने आप बोर नहीं हो, मतलब वो कुछ कर नहीं रहे हैं बोर होने के लिए, कर सामने वाला रहा है। ठीक है, तो इसे मिडिल वॉइस कहते हैं। वॉइस चैप्टर में इस तरीके के सवाल मैंने आपको कराए हैं। ठीक है, the students were bored by the lecture delivered on the environmental. The participants are rehearse these roles. तो आर के साथ में प्रीपोजिशन, आर के साथ में कौन सी वर्ब की कौन सी फॉर्म आती है, आईएनजी फॉर्म। ठीक, तो आंसर क्या हो जाएगा, हैव रिहर्स नहीं होगा, आर रिहर्स नहीं होगा, आर रिहर्सिंग हो जाएगा। तो आंसर हो जाएगा the participants are rehearsing their roles, ना कि are rehearsed. Question number nine nine, I was delight in the moment I saw her. Was के साथ में आपने वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लगाई, तो वॉज के साथ में आप या तो आईएनजी फॉर्म लगाते हो या तो वर्ब थर्ड लगाते हो। आईएनजी फॉर्म कब लगाते हो, जब पास्ट कंटिन्यूअस का टेंस होता है, और थर्ड फॉर्म कब लगाते हो, जब पैसिव वॉइस का सेंस होता है। तो मैं डिलाइट हो गया, मैं बहुत खुश हुआ, ठीक है, या तो पैसिव का सेंस हो। दूसरी चीज है, अब ये वाक्य बताइए मुझे जरा, अच्छा चलो मैं आपको आंसर बता देता हूं। आंसर हो जाएगा I was delighted. तो आंसर हो गया I was delighted. तो इसमें तो ये वर्ब की थर्ड फॉर्म हो गई, तो क्या ये सेंटेंस पैसिव में है? नहीं, एक्चुअली यहां पर ये डिलाइटेड पार्टिसिपल है। पार्टिसिपल का मतलब एडजेक्टिव है, और एडजेक्टिव है तो यहां पर ही इसको क्वालिफाई कर रहा, तो I was delighted इस तरीके से है। सिमिलरली स्टूडेंट्स वर बोर्ड उसी तरीके से है, ठीक है। तो यहाँ पर ये एडजेक्टिव है, I was delighted in the moment I saw her. Similarly students were bored हो जाएगा यहाँ पर, ये भी आपका बोर्ड जो है ये एडजेक्टिव की तरह काम करेगा। एक तरीके, एक ही सेंटेंस को देखने के दो नजरिए हैं, ठीक है। चाहे तो आप इसे इस तरीके से देख लो और चाहे वो मिडिल वॉइस वाले तरीके से देख लो, वो भी वही तरीका है, ठीक है, वो भी सही है, गलत नहीं है वो भी। मैं मतलब हमेशा बात करता हूँ ना कि अदर डायमेंशंस भी देखिए, तो ये उसका डायमेंशन है, बट आप कंफ्यूज मत होइए, आप इसे सिमिलरली एडजेक्टिव समझ लीजिए और एडजेक्टिव है डिलाइटेड आपका, ठीक है। डिलाइट एडजेक्टिव नहीं होता, डिलाइटेड एडजेक्टिव की तरह काम करता है, पार्टिसिपल हो जाता है। As of now they have finished the construction of the ground floor. Construction of the ground floor लिखा हुआ है। ये फ्लोर क्या होता है? आटा। फ्लेवर नहीं होता, फ्लावर नहीं होता, फ्लाउंडर नहीं होता। ये फ्लाउंडर मतलब क्या होता है? छटपटाना। यदि कोई डूबने, किसी को अगर मान लीजिए मुझे तैरना नहीं आता, मुझे पानी में फेंक दो, मैं क्या करूंगा? फ्लाउंडर करूंगा, छटपटाना, ठीक है। तो आंसर हो जाता है floor, construction on the ground floor, ना कि floor.
क्वेश्चन नंबर 11 कह रहा है my uncle has an extremely large bungalow which has six bedroom, six bedrooms, five bathrooms and four living rooms. अब आपको एक्सट्रीमली लार्ज को रिप्लेस करना है। ग्रेट बंगलो, महान बंगलो, ओवरसाइज, ओवरसाइज्ड होता, ओवरसाइज नहीं होगा, ओवरसाइज्ड एज एन एडजेक्टिव काम कर सकता है तो ओवरसाइज बंगलो नहीं होगा। मिएगर मतलब बहुत थोड़ा, ये भी नहीं होगा, तो क्या हो जाएगा? इनॉर्मस। तो my uncle has an enormous bungalow which has six bedrooms, five bathrooms and four living rooms. ठीक है, क्लियर हो गई बात, आगे बढ़ते हैं। I visited the hospital to enquire about eyes surgery. ये मैंने आपको पढ़ाया है, जहां पर मैंने नाउन में भी ये पढ़ाया है, एडजेक्टिव्स में भी आपको ये पढ़ाया है। देखो सर्जरी क्या है, सर्जरी है नाउन आपका, ठीक। नाउन के पहले क्या आता है, नाउन के पहले क्या आता है, नाउन के पहले आता है एडजेक्टिव। तो एडजेक्टिव आपको चाहिए, ठीक। अब आपने आईज लगा दिया यहाँ पर, तो आईज तो प्लूरल हो गया, तो नाउन के पहले जो भी लिखा जाएगा वो क्या होगा, एडजेक्टिव। अब ये तो प्लूरल हो गया, तो प्लूरल तो एडजेक्टिव, एडजेक्टिव तो ना सिंगुलर होता है ना प्लूरल होता है, तो इसलिए ये प्लूरल नहीं हो सकता, क्या होगा, आई सर्जरी। इसीलिए मैंने आपको पढ़ाया था क्लास में, आई डॉक्टर होता है, ठीक है, शू शॉप होता है, ना कि शू, शूज शॉप होता है, ना ही आई डॉक्टर होता है, ठीक है। तो इसीलिए आई डॉक्टर हो जाएगा, इंक्वायर अबाउट आई सर्जरी हो जाएगा, आंसर हो जाएगा फोर्थ हमारा, ठीक। हाँ अच्छा, इंक्वायर्ड लिखा है यहाँ पे, सॉरी मैंने ध्यान नहीं दिया, इंक्वायर अबाउट आई सर्जरी, ठीक है, ठीक है। चलो, रैपिड डिफॉरेस्टेशन may put the lives of many indigenous communities in a danger. तो इन अ डेंजर क्या किसी एक खतरे में रख सकता है? अगर आप रैपिड डिफॉरेस्टेशन कर रहे हो, अगर आप रैपिड डिफॉरेस्टेशन कर रहे हो तो क्या किसी एक खतरे में रख सकता है? किसी एक खतरे में रख सकता है इसे? नहीं ना। और तो यहां पर एक खतरे की बात नहीं है, तो सिंपली आंसर हमारा क्या हो जाएगा यहां पर, यानी कि अ डेंजर लिखना गलत है, ठीक है। तो इन डेंजर होगा, इन अ डेंजर नहीं होगा, इन द डेंजर नहीं होगा, ठीक है। ये इडियमेटिक है, इडियमेटिकली करेक्ट है, इन डेंजर होता है, इन द डेंजर नहीं होता, इन अ डेंजर नहीं होता। इडियमेटिक मतलब इसी प्रकार लिखा जाएगा।
आगे बढ़ते हैं। Due to increased international travel, the tourism sector has grown to a global tracker to the global economy. A major importer, a worthless trade, a substantial contributor, a complementary distributor. Major importer, भाई टूरिज्म इंडस्ट्री कोई इंपोर्ट नहीं करता कुछ, वर्थलेस ट्रेड नहीं है भाई, कॉम्प्लीमेंट्री डिस्ट्रीब्यूटर है, डिस्ट्रीब्यूट नहीं कर रहा है कुछ। तो आंसर हमारा क्या होगा? सब्सटैंशियल कंट्रीब्यूटर, एक बड़ा, एक सब्सटैंशियल घटक है, ठीक है। So due to increased international travel जो टूरिज्म सेक्टर है वो ग्रोन की ग्रो हुआ और एज अ सब्सटेंशियल कंट्रीब्यूटर सामने आया to the global economy. Question number 5, in the olden days when people went on pilgrimages, they created a feeling of belonging towards all, convey a message of brotherhood among all they came across. ठीक है, तो अब यहाँ पर हैव कन्वेड लिखा है, हैज कन्वेड लिखा है, कन्वेड लिखा है और कन्वेइंग लिखा है। तो देखो कुछ कुछ को एलिमिनेट करते जाते हैं। कन्वेइंग नहीं होगा क्योंकि आपको, अ, आईएनजी फॉर्म के लगाने के लिए कोई वर्ब चाहिए और वर्ब यहाँ पर ऐसी कोई नहीं है, अ, जो कन्वेइंग लगा सके। ठीक है, एक चीज और देखते हैं यहाँ पर कन्वे किस प्रकार से यूज हो रहा है। देखो इन द ओल्डन डेज, पुराने दिनों में, व्हेन पीपल वेंट ऑन पिलग्रिमेजेस, यहाँ तक की बात खत्म हो गई, इसका कन्वे से कोई लेना देना नहीं, ठीक। They created a feeling of belonging towards all, they created a feeling of belonging, यहाँ पर आईएनजी फॉर्म में यूज हो रहा है, तो क्या ये कोई वर्ब है? नहीं। कैसे है? प्रेजेंट पार्टिसिपल की तरह भी यूज होता है आपका, जीरेंड की तरह भी यूज होता है आपका। तो feeling of belongingness, belonging towards all मतलब जीरेंड की तरह यूज हो रहा है, belonging towards all, convey a message of brotherhood, क्या कर रहा था? Conveys a method of, conveys तो है नहीं, क्या कर रहा है? Which is conveying a method of, basically कहना चाह रहा है which is conveying a message of brotherhood. तो विच इज कन्वेइंग कहना चाह रहा है, तो विच इज को हटा के हम क्या लिख देते हैं? Conveying message of brotherhood. Conveyed नहीं होगा, हैज कन्वेड, हैव कन्वेड नहीं, आंसर हो जाता है कन्वेइंग मैसेज ऑफ ब्रदरहुड। ठीक है, अर्लियर मैंने बोला कि कन्वेइंग नहीं होगा क्योंकि वहां पे मैं उसको वर्ब की तरह देख रहा था, लेकिन यहाँ वर्ब का काम नहीं है, यहाँ पार्टिसिपल का काम है। तो क्या हो जाएगा? Conveying a message of brotherhood among all they came across. अच्छा क्वेश्चन है, SSC gd का क्वेश्चन है, but it's a very good question. The talk was not understandable. Understandable के लिए क्या लिख सकते हो आप? कॉम्प्रिहेंसिव नहीं, कॉम्प्रिहेंडेड नहीं, कॉम्प्रिहेंसिबल लिखोगे। तो आंसर इज सेकंड। ठीक है, Okay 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 sorry, ठीक है, एक सेकेंड। देखो मैंने लिखा है कॉम्प्रिहेंसिबल हो सकता है, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन ऑप्शन में हमारे नो सब्सटीट्यूशन भी रखा हुआ है, तो ये हमें ध्यान देना है। यदि सेंटेंस ऑप्शन में आपके सब नो सब्सटीट्यूशन रखा हुआ है तो फिर आंसर वही होगा, यहाँ पर ये आंसर नहीं होगा, आंसर हो जाएगा नो सब्सटीट्यूशन, क्योंकि सही तो ये है लेकिन जब नो सब्सटीट्यूशन है तो वो मार्क करेंगे ना, क्योंकि इसमें कोई दिक्कत नहीं है, the talk was not understandable. आगे देखते हैं, यहाँ पर रेलेवेंट की स्पेलिंग आपको इनकरेक्ट है तो रेलेवेंट की स्पेलिंग आपकी सेकंड हो जाएगी, कोई दिक्कत नहीं। Question number 18, your health could suffer if you spend more time with the automobiles. कह रहा है कि आपकी हेल्थ जो है वो सफर कर सकती थी अगर आप ऑटोमोबाइल्स में अधिक समय गुजारते। तो besides the machine, in front of electronic devices, in backlog of machines, after the digital devices. अब देखो इसमें तो आपको रिप्लेस करना ही है, तो इलेक्ट्रॉनिक ऑटोमोबाइल्स की बात हो रही है तो आपको इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस नहीं लिख सकते हो, डिजिटल डिवाइसेस तो नहीं लिख सकते हो, बैकलॉग ऑफ मशीन्स या बिसाइड्स द मशीन, दो वर्ड होते हैं, एक तो होता है बिसाइड, एक होता है बिसाइड्स। बिसाइड का मतलब होता है बाय द साइड ऑफ या फिर के बाय द साइड ऑफ या अदर देन के भी सेंस में होता है कि जैसे beside he has his house beside a tree, ठीक है, तो बाय द साइड ऑफ के सेंस में आप लिख सकते हो, ठीक है। अच्छा इसको देखते हैं एक बारी, आंसर ये दिया हुआ है, चलो तो बाय द साइड ऑफ हो जाता है इसका मतलब, तो ठीक, इसका मतलब क्या हो जाता है बिसाइड्स, बिसाइड्स का मतलब क्या होता है इन एडिशन टू, बिसाइड्स का मतलब होता है इन एडिशन टू, जैसे he knows English besides French के अतिरिक्त, तो बिसाइड्स मशीन नहीं होगा, बिसाइड द मशीन्स हो सकता था एक बार को सही, ठीक है, ये गलत हो गया। इन बैकलॉग ऑफ मशीन्स बैकलॉग ऑफ मशीन का कोई मतलब नहीं होता, इन बिसाइड बिहाइंड द मशीन्स अगर लिखा होता तो कहीं मतलब आता भी। अब जब हमने सारे ही गलत कर दिए तो बेसिकली हेल्थ आपकी कब सफर होगी? अगर हम इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस के सामने ज़्यादा समय गुजारेंगे, जैसे हम गुजार ही रहे हैं, आप मोबाइल पे ये video देख रहे हैं, मैं आईएफपी पे ये रिकॉर्ड कर रहा हूँ, लैपटॉप सामने है, कैमरा, सब इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस हैं, तो in front of electronic devices जो है वो सही फॉर्मेशन है। ठीक है, मैंने जो आपसे बोला कि क्यों नहीं होगा, मुझे ये लगा कि इन्होंने सेंस नहीं बदला होगा, क्योंकि जनरली error correction या error detection का मतलब होता है ग्रामर करेक्ट करना, मीनिंग नहीं करेक्ट किया जाता है। अब यहाँ पे इन्होंने लिखा तो ऑटोमोबाइल्स था, फिर ये इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस पे आ गए, तो थोड़ा सा कंफ्यूजिंग है ये। ठीक है, मतलब विद द मोबाइल्स लिखते तो समझ भी आता, ऑटोमोबाइल्स लिख रहे हो तो फिर यार फिर उससे इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस पे आना थोड़ा सा कंफ्यूजिंग है। ठीक है, आफ्टर द डिजिटल डिवाइसेस नहीं होता है, with with the digital devices कहते हैं तो शायद आंसर हो जाता हमारा ये। चलो आगे से थोड़ा ध्यान रख के क्वेश्चन करेंगे, क्योंकि जनरली जो पैटर्न चला आ रहा होता है उसी पे हम एग्जाम पे क्वेश्चन करा रहे होते हैं। देखो अब यहाँ यंगेस्ट है, यंगेस्ट क्या होता है? सुपरलेटिव डिग्री। सुपरलेटिव डिग्री के साथ में क्या आता है? द, ठीक, द आता है तो ये तो नहीं होगा। ठीक, इसके अलावा थ्रोन में क्या है आपके, ये कॉन्सोनेंट साउंड, तो कॉन्सोनेंट साउंड के साथ में एन नहीं आएगा, क्या होगा answer? Second, the youngest heir to the throne. ठीक है, Prince Charles became the youngest heir to the throne at the age of 7। ठीक, question number 20, she has barely made it to the airport when she heard the news of her dad's accident. तो क्या होगा? पास्ट की दो घटनाएं कि वो she barely made it to the airport when she heard the news. जब उसने फादर के एक्सीडेंट की न्यूज सुनी तो वो बड़ी मुश्किल से पहुंच पाई। तो पास्ट की दो घटनाएं जब होती हैं एक साथ, तो पहली वाली घटना आती है पास्ट परफेक्ट से एंड दूसरी आती है पास्ट इंडेफिनिट से। यहाँ पे पास्ट की दो घटनाएं हैं तो आंसर आ जाएगा she had barely made it to the, क्योंकि वो पहुंच गई थी बेसिकली वहां पे। तो when she had barely made it to the airport when she heard the news of her dad's. ठीक है, आगे बढ़ते हैं। लिखा है I still, I still enjoyed the week despite the weather. तो I still enjoyed the week despite the weather. Sorry, यहां पर इन्होंने डेस्पाइट ऑफ लिखा हुआ है, तो आपको पढ़ाया है मैंने कि डेस्पाइट जो होता है उसके साथ में ऑफ नहीं आता, क्योंकि इसका मतलब ही होता है इन स्पाइट ऑफ, के बावजूद। तो अगर आप इन स्पाइट ऑफ लिखते हो और डेस्पाइट विदाउट ऑफ लिखते हो, ठीक है, तो डेस्पाइट द वेदर आंसर होगा हमारा 4। ठीक, next, the fire fighters were able to put out the fire in the industrial unit. तो put, were put out the fire.
Were able to put out, were able option देखो, वर एबल पुटिंग आउट नहीं, were able putting out, were able putting off, were able to put off. Put off मतलब होता है आपका किसी चीज को डिले करने के सेंस में, ठीक है। पुट ऑफ जब आता है तो पुट ऑफ का मतलब होता है आप कुछ डिले कर रहे हो, ठीक। और पुट आउट का मतलब होता है आग बुझाने के सेंस में ही, to extinguish fire, to extinguish the fire, ठीक है, आग बुझाने के सेंस में ही होता है। तो पुट ऑफ मतलब होता है कुछ डिले करना, ठीक है, तो पुट ऑफ तो हो नहीं सकता। वर एबल पुटिंग आउट नहीं, were able to put out ही सही है, आंसर हो जाएगा हमारा नो सब्स्टिट्यूट, ठीक है। 23 लिखा है the district collector mister Kaushalendra Kumar are visiting the site for inspection. Subject हमारा क्या है, द डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर, वही व्यक्ति मिस्टर कौशलेंद्र कुमार है, करेक्ट। तो जब एक ही व्यक्ति है वो पूरा का पूरा, तो सब्जेक्ट कैसा है, सिंगुलर हमारा, सिंगुलर है तो सब्जेक्ट वर्ब कैसी आएगी, इज, ठीक है। साइट की स्पेलिंग ये होती है जगह के सेंस में, निगाह के सेंस में आती है साइट, कैसा दृश्य है तो ये वाला साइट, और ये वाला साइट होता है किसी को कोट करना, कुछ कहना, ही साइटेड दैट यानी उन्होंने कहा। तो आंसर हो जाएगा हमारा, सॉरी आंसर हो जाएगा हमारा थर्ड, हाँ आंसर हो जाएगा हमारा सेकंड, इज विजिटिंग वाला सही होगा क्योंकि इज हमारा, ठीक है। The way someone talks and behaves introduces the characteristics of a person. आप में से चारों ऑप्शंस दिए हैं, ठीक है, चारों का मतलब यहाँ पे कोई नो सब्स्टिट्यूशन करके ऑप्शन नहीं है, ठीक है। अगर नो सब्स्टिट्यूशन करके ऑप्शन नहीं है तो हमें इनमें से एक आंसर मार्क ही करना पड़ेगा, ठीक है। तो कहना चाह रहा है इंट्रोड्यूसेस द कैरेक्टरिस्टिक्स, इस बात को लिखने के लिए कौन सा ऑप्शन सही है। इंट्रोड्यूसेस द कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ, कह रहा है the way someone talks and behaves affects the aura. मैंने आपको पढ़ाया है इफेक्ट जो होता है वो आपका नाउन होता है और एफेक्ट जो होता है वो आपका वर्ब होता है, ठीक है। एफेक्ट्स होना चाहिए था, इफेक्ट आपका वर्ब भी होता है बट वो बहुत ही लीगल डॉक्यूमेंट्स या गवर्नमेंट मैनुअल्स वगैरह में दिखेगा, बाकी आपसे इग्नोर करिए, आपके लिए काम नहीं आएगा वो। तो इफेक्ट्स तो नहीं हो सकता। Symbolises the gestures of a person, आप पर्सनैलिटी की बात कर रहे हो यहाँ पे, तो जेस्चर्स नहीं डिसाइड करोगे आप। Postulates that personality, postulates theory होती है, ही postulated the theory, postulate theory की जाती है ना कि पर्सनैलिटी। आंसर होगा फर्स्ट, डिफाइंस द पर्सनैलिटी, ठीक है, answer is first, defines the personality of. The goods being sold are of inferior quality.
इंफीरियर क्वालिटी, इंफीरियर मतलब कमतर, ठीक है, एक्सटीरियर मतलब बाहर, ठीक है, सुपीरियर मतलब बेहतर, एंटीरियर मतलब पीछे, अल्टीरियर मतलब बाहर। तो आंसर आ जाएगा सुपीरियर, क्योंकि ये सब जगह के, प्लेस के बारे में है लगभग, ठीक है। आपको यहाँ क्वालिटी की बात करनी है तो बेहतर के लिए सुपीरियर सही हो। I asked Rita that how far her school was. I asked Rita that how far, आप लिख रहे हो दैट भी यहाँ पे और आप लगा रहे हो how far भी, तो that conjunction आप नहीं लगाओगे जब आप क्वेश्चन वर्ड को एज अ कंजंक्शन यूज करते हो। तो यहाँ that how far नहीं होगा, आंसर हो जाएगा how far her school was, ठीक है। यहाँ पे दैट का कोई काम नहीं है, answer how far her school was हो जाएगा। I asked the Rita how far her school was, ठीक है। <clears throat> क्लियर है यहाँ तक? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, तब तक मैं पानी पीता हूँ। देखिए आपने लिखा है this is an olden building of historical importance. तो an olden, an elder building बड़ी नहीं है, वेरी ओल्डर बिल्डिंग, ओल्डर जब आप लिख रहे हो तो या तो कंपैरेटिव के सेंस में यूज करो, दूसरी बात कंपैरेटिव के सेंस में नहीं कर रहे हो, एज वेज बताने के सेंस, कंपैरेटिव सेंस में करो तो वो भी नहीं है, ठीक। तो आंसर यहाँ हो जाएगा ancient simply. This is an ancient building of very historical importance, ठीक है। नेक्स्ट कह रहा है when the last Tsar of Russia were arrested by revolutionaries, he and his families were hiding at a play palace near Saint Petersburg. Now that palace is open to tourists. आपको were arrested by, uh, revolutionaries को लिखना है, ठीक है। When the last Tsar of Russia लिखा है आपने, तो सिंगुलर सब्जेक्ट है, सिंगुलर सब्जेक्ट के लिए वर्ब कैसी आएगी, सिंगुलर आएगी, तो वर तो नहीं होगा एटलीस्ट, ठीक है, जो लिखा है। दूसरी बात है वर हाइडिंग लिखा है आपने यहाँ, यानी कि सेंटेंस जो है पहला वाला पास्ट में है, यदि पास्ट में है तो पास्ट में लिखोगे, इज में नहीं लिखोगे, इज में नहीं लिखोगे, आंसर हो जाएगा first, was arrested by revolution. When the last Tsar of Russia was arrested by revolutionaries, he and his family were hiding at a palace near Saint Petersburg. Now that palace is open to tourists. Over 80% of India's transportation fuel are exchanged. Subject क्या है? Fuel. Over 80% of India's transportation fuel. Fuel क्या है? Uncountable noun. Uncountable noun है, सॉरी, फ्यूल क्या है? काउंटेबल नाउन है, फ्यूल्स भी होता है, लेकिन यहाँ पर वो सिंगुलर है। सिंगुलर है तो आर एक्सचेंज्ड नहीं होगा, क्या होगा?
इज होगा पहली बात, ठीक। एंडेंजर्ड स्पीसीज होती हैं, मतलब जो खतरे में हैं, जो एक्सटिंक्ट हो जाएँगी, उनके लिए एंडेंजर्ड आता है, तो वो भी नहीं होगा। वैनिश होता है, गायब नहीं होगा, गायब नहीं हो जाएगा, क्या हो जाएगा, इंपोर्टेड होता है, exchanged is imported. Mister Advani was happy to push the boat out for his daughter's wedding. अब देखो मिस्टर आडवाणी जो थे वो he was very happy to push the boat out for his daughter's wedding, यानी कि बोट को बाहर निकालने के लिए काफी हैप्पी थे, push the boat out, boat को बाहर निकालने के लिए अपने बेटी की शादी के लिए। तो क्या होगा, शादी में आप क्या करते हो, खर्चा, तो आंसर क्या होगा, spend a lot of money. ठीक है, पुश द बोट आउट मतलब हो गया to spend a lot of money. Okay, how she managed of escaping from the situation was inexplicable. Inexplicable मतलब can not be explained. ठीक, तो how she managed of escaping नहीं होगा पहली बात तो, टू एस्केप होगा, तो आंसर हो जाएगा to escape from. Manage to escape on नहीं होगा, सिचुएशन से एस्केप कर रहे हो, ऑफ नहीं होगा, ये भी नहीं होगा, आंसर हो जाएगा फोर्थ। तो how she managed to escape from होता है, ऑफ नहीं होता। How she managed to escape from the situation was inexplicable. ठीक है, how she managed to escape from the situation was inexplicable, तो एस्केप के बाद फ्रॉम आ जाएगा। Next, Nishtha writes very well didn't she. आपको क्वेश्चन टैग बनाना है, निष्ठा के लिए प्रोनाउन आएगा आपका शी, ठीक, ये पॉजिटिव है तो क्वेश्चन टैग कैसा आएगा, निगेटिव। यहां पर लिखा है राइट्स, तो यानी सेंटेंस किसमें है, प्रेजेंट इंडेफिनिट में, तो आपको जो यहाँ पर हेल्पिंग वर्ब चाहिए वो किसकी चाहिए, प्रेजेंट इंडेफिनिट की। निष्ठा सिंगुलर है तो उसके हिसाब से क्या आएगा, डज, और यहाँ पर निगेटिव हो जाएगा तो हो जाएगा डजेंट, तो आंसर आ जाएगा डजेंट शी. ठीक है, next, VPN allows us to use the internet anonymously to value our safety and our identity. ठीक है, वीपीएन क्या करता है, अलाउ करता है हमें क्या करने के लिए, इंटरनेट को एनोनिमसली यूज करने के लिए, to value our safety and our identity. अब आपको इस सेंटेंस को रिप्लेस करना है, to derogate our safety, derogate मतलब किसी को, किसी की बेइज्जती करना, डेरोगेटरी रिमार्क पास करना, उसकी निंदा करना उस सेंस में आता है, तो ये नहीं हो सकता। रैशनलाइज आवर सेफ्टी, आप रैशनलाइज थिंकिंग करते हो मतलब आप सही गलत वाली बात कर रहे हो, तो अपनी सेफ्टी को आप रैशनलाइज कैसे करोगे, सेफ्टी को आप रैशनलाइज नहीं कर सकते, तो ये भी नहीं होगा। सेफ्टी को इंप्रूव करोगे या सेफ्टी को इंश्योर करोगे, सुनिश्चित करोगे, इंप्रूव नहीं करोगे, आंसर आ जाएगा to ensure our safety. VPN allows us to use the internet anonymously to ensure our safety and our identity.
He had created, created a cocoon of human activities, converse, human activities, conversation, interaction, affection, and it filled his life like an overflowing soup bowl. Encasement, bundle, downy और फैब्रिक. तो ककून के लिए क्या होगा सही शब्द? इनकेसमेंट, एनकेसमेंट केस में रख दिया आपने, बंडल बनाया, डाउनी या फैब्रिक। तो इनकेसमेंट आपने किसी चीज को एक केस में रख दिया। ककून मतलब क्या होता है? ककून में रह रहा है मतलब एक जैसे रे-, रेशम का कीड़ा होता है ना, वो एक अपने घर में रह रहा है अपने अंदर, तो आपने उसे एनकेस कर दिया, मतलब केस में रख दिया, तो सही जवाब फर्स्ट हो जाएगा। तो he had created, created an encasement होना चाहिए, फिर वहां पे आर्टिकल ए भी रिमूव होगा, an encasement of human activities होगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। कह रहा है during the lockdown many families were barely able to make both the ends meet. तो make the both the ends meet नहीं होता, मेक बोथ एंड्स मीट होता है, मेक बोथ एंड्स मीट होता है, द नहीं आता पहली बात। ठीक है, तो बोथ नहीं होगा, make ends meet, barely manage to make ends meet, both ends meet, make ends meet, ends को मीट करने की बात होती है। ये इडियम है, जो करेक्ट इडियम है वही यूज होगा। आगे देखो, to ensure peace and calm. Insure क्या करता है? इंश्योरेंस होता है, बीमा। तो यहाँ बीमा की बात नहीं हो रही है, सुनिश्चित करने की बात है। सुनिश्चित करने की बात है तो इंश्योर नहीं आएगा, इन टू इंश्योर इंश्योर नहीं आएगा, टू इंश्योर नहीं आएगा, आंसर होगा four, third, to ensure peace and calm. तो to ensure peace and calm the government imposed a country wide curfew for 3 days. 37, the surveyor wrote a report on the property after doing an on field evaluation. On field evaluation, on field evaluation मतलब उस जगह पे जाकर, तो ऑफिशियल कलेक्शन ऑफ फील्ड नहीं, ऑफ साइट नहीं, ऑन साइट असेसमेंट, उस जगह पे जाके असेस किया आपने, उसके लिए ऑन साइट हो जाएगा। वहां जाके कुछ करते हो तो उसे ऑन साइट। कॉर्पोरेट में बहुत चलता है टर्म, क्या वो ऑन साइट गया। ऑन साइट गया मतलब अगर लंदन का प्रोजेक्ट है तो उसे लंदन भेजा गया है, तो उसे ऑन साइट कहते हैं। और ऑफ साइट क्या होता है, जैसे बैंगलोर की कंपनी है, बैंगलोर की कंपनी है और वो क्या कर रही है, बैंगलोर की कंपनी है और वो क्या कर रही है कि आपको बैंगलोर से घुमाने ले जा रही है मुंबई, तो वो क्या है, ऑफ साइट। आगे कह रहा है the farmer has been work, has been के साथ क्या आता है, वर्ब की आईएनजी फॉर्म, तो क्या होगा, working. Has been working since 8 AM today and he is not completed the work. I went there to say goodbye to him but he refused to meet me. मैं वहां गया था, पास्ट में है, इसलिए उसे गुड बाय कहने, लेकिन उसने मना कर दिया, तो पास्ट में है, तो हैज रिफ्यूज्ड नहीं आएगा, रिफ्यूज्ड, रिफ्यूज्ड, इन मीटिंग नहीं आएगा, आंसर आएगा ही रिफ्यूज्ड टू मीट मी। ठीक, तो I went there to say goodbye to him but he refused to meet me, उन्होंने मना करा मुझसे मिलने के लिए।
This bodyguard was like a firewall for the leader. This bodyguard was like a firewall for the leader. Firewall मतलब, फायरवॉल का मतलब होता है जो बचाता है। बॉडीगार्ड जैसे फायरवॉल, विंडोज फायरवॉल होता है ना, वो किसी भी प्रकार के अटैक से बचाता है, वायरस वगैरह से बचाने के लिए होता है फायरवॉल, ठीक। तो बॉडीगार्ड जो था वो एक तरीके से फायरवॉल था, मतलब वो बचा रहा था किससे, एक लीडर से, फॉर द लीडर के लिए काम कर रहा था। तो बुलवाक, फोर रनर, परफेक्शनिस्ट या वैनगार्ड, वो क्या हो जाएगा, बुलवाक। बुलवॉक की तरह काम कर रहा था, फायरवॉल की तरह काम कर रहा था, बुलवॉक की तरह काम कर रहा था, ठीक है। फोर रनर मतलब क्या होता है, जो आगे आगे चलता है। फोर रनर किसे कहते हैं, जो आगे आगे चल रहा है। फोर, फोर रनर या प्रिकर्सर, फोर रनर या प्रिकर्सर मतलब होता है जो आगे चलता है, यानी कि एक तरीके से द्योतक कह सकते हो आप उसे, ठीक है। बुलवॉक बेसिकली एक तरीके की वॉल होती है जो डिफेंस में बन, बनाई जाती है, वो किसी के डिफेंस में जो बनाई जाती है उसे आप कहते हैं फोर रनर, ठीक है, क्लियर, ओके। वैनगार्ड जो होता है वो आगे, वैनगार्ड भी आगे होता है, लेकिन परफेक्शनिस्ट जो परफेक्शन है, फोर रनर जो आगे आगे चलता है। तो फायर वॉल की तरह काम कर रहा था, वॉल की बात हो रही है तो बुलवॉक जो है डिफेंस वॉल की बात होती है, डिफेंस में बनाई गई वॉल ये कहते हैं, तो उस सेंस में आपका बुलवॉक ही सही है, ठीक है। वैनगार्ड भी हो सकता था, आर्मी में जो आगे चलता है उसे वैनगार्ड भी कहते हैं, बट वहां पे आप फायर वॉल के सेंस में यूज करना चाह रहे हो तो उस प्रकार से बुलवॉक ही सही। As a student of medicine you have to learn the terminologies by heart. Terminologies by heart या टर्मिनोलॉजीज ऑफ हर्ट। तो you have to learn virtuous professions, significant conditions, special expressions या जनरल अग्रीमेंट्स। क्या हो जाएगा, स्पेशल एक्सप्रेशंस बाय हार्ट, ठीक है। Student of medicine, by heart का मतलब हो जाता है, यहाँ पे ऑफ हार्ट नहीं, बाय हार्ट का मतलब है कि अच्छे से याद करना पड़ेगा, तो बाय हार्ट मतलब कुछ अच्छे से याद करने के लिए होता है। तो टर्मिनोलॉजीज के लिए क्या है, स्पेशल एक्सप्रेशन, मतलब कुछ स्पेशल एक्सप्रेशंस होते हैं हर चीज के लिए, वो आपको याद रखने पड़ेंगे, ठीक है। टर्मिनोलॉजीज मतलब क्या हुआ, जैसे आपने कहा इसके वाइटल्स चेक करो, अब वाइटल्स क्या है, एक टर्मिनोलॉजी है। वाइटल का मतलब क्या है कि भैया इनका बीपी वगैरह सब ठीक ठाक है कि नहीं, तो वो वाइटल हो गए। तो ये क्या है, स्पेशल एक्सप्रेशन हुआ बीपी वगैरह के लिए, तो यही है स्पेशल एक्सप्रेशन। आगे बढ़ते हैं। The students ran quick to get on the train. दौड़े कितने, कैसे, तेजी से, तो ran quickly, the students ran quickly will be the correct answer, ठीक है, to get on the train. 43. Sivas Subramanian Iyer was not perturbed, nor did he go get angry with his wife, but instead served with me with his own hands and sat down beside me to eat his meal.
कह रहा है कि जो शिवा सुब्रमण्यम अय्यर थे वो बहुत परेशान नहीं हुए, ना ही बहुत गुस्सा हुए अपनी वाइफ से। इंस्टेड उन्होंने मुझे खाना परोसा अपने हाथों से और मेरे साथ बैठ के खाना खाया। तो शांत के सेंस में नहीं है, कंपोज्ड मतलब पर्टर्ब्ड मतलब परेशान के सेंस में होता है। एप्रीहेंडेड नहीं, एप्रिशिएट तारीफ नहीं करी, क्या हुआ? डिस्टर्ब्ड। पर्टर्ब्ड के लिए सही शब्द है disturbed. 44 weatherman felt that it was more hotter. More और हॉटर आपने साथ साथ लगा दिया, आपने लिखा मोर और फिर लिखा हॉटर। हॉटर क्या है? कंपैरेटिव डिग्री। मोर हॉटर नहीं होगा today, it was hot today हो जाएगा, ठीक है। It was more hot, most hotter भी नहीं हो सकता, सुपरलेटिव है ये तो, हॉटिंग भी नहीं होगा, आंसर हो जाएगा hotter. It was hotter today. The weatherman felt that it was hotter today. 45 if we have to sending a, a mail today we shall get a reply in 2 days. तो if we have to sending, to के साथ में आपने आईएनजी फॉर्म लगाई है, नहीं, हैव टू के साथ क्या आता है? वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, ठीक है। तो इफ वी, और यहाँ पर आपने क्या लिखा है? शैल, फ्यूचर। तो फ्यूचर है यानी फ्यूचर कंडीशनल की बात है। तो इफ वाला सेंटेंस किसमें आता है? प्रेजेंट इंडेफिनिट में। तो if we have to send हो सकता था, उसमें कोई दिक्कत नहीं थी, लेकिन वो ऑप्शन नहीं है। वी हैव सेंडिंग नहीं हो सकता, वी वुड सेंड नहीं आ सकता, we, we will send a mail, double future हो जाएगा, इफ के साथ फ्यूचर नहीं आ सकता। आंसर है सेकंड हमारा, if we send a mail today we shall get a reply in 2 days. There is a few rice in the left in the cooker. तो राइस क्या है आपका? राइस आपका अनकाउंटेबल नाउन है, ठीक है, ठीक। और लिटिल का यूज होता है आपका अनकाउंटेबल के लिए और फ्यू का यूज होता है आपका काउंटेबल के लिए, ठीक है। तो राइस के साथ में फ्यूएस्ट तो नहीं आ सकता, एनी राइस हो सकता है, there is, there is a any rice, a any rice लिखना गलत है। लिटिल लेस राइस, लेस मतलब कंपैरेटिव के लिए होता है, लिटिल का कंपैरेटिव होता है लेस, तो वो भी नहीं होगा। आंसर हो जाएगा little rice left in. A any rice होता तो वो भी गलत हो जाता, और या एनी तब होता there is no rice left in, तो उस सेंस में हो सकता था। तो यहाँ पर हो जाएगा there is a little rice left in the cooker. The thief who have taken the pony was found guilty by the jury. Who का एंटीसीडेंट क्या है? थीफ। थीफ क्या है? सिंगुलर। सिंगुलर के लिए यहाँ पर क्या आ जाएगा? हैव नहीं आएगा, तो आंसर हो जाएगा the thief who has taken the pony was found guilty by the jury, ना कि हैव ना कि हैड। आंसर आएगा fourth, has taken the pony. 48, the patient had died before the doctor came. क्या होगा?
तो क्लासिक एग्जांपल है पास्ट परफेक्ट टेंस का। पास्ट की दो बातें, जो घटना पहले हुई है उसके लिए पास्ट परफेक्ट, जो घटना बाद में हुई उसके लिए पास्ट इंडेफिनिट। पहले क्या हुआ, डाइट, तो आंसर क्या हो जाएगा, खत्म बात, नहीं लिखा हुआ है। क्लासिक एग्जांपल पास्ट परफेक्ट पढ़ाते समय हर टीचर यही देता है। 49, patients who do previous heart attacks and those with cardiac failure are at a higher risk of having a cardiac arrest. तो who do previous heart attack आप करते नहीं हो, आपको होता है, होने के लिए क्या आता है, who have, यहां पर पेशेंट्स लिखा है तो हैव आएगा, ठीक है। और हैव उनके हो चुका है, हो चुका है यानी प्रेजेंट परफेक्ट, प्रेजेंट परफेक्ट है तो हैव आ गया। और होने के लिए जो परफेक्ट, जो कोई जैसे he has heart attack, he had heart attack, उनके हार्ट अटैक हुआ, तो उसके लिए आप वर्ब यूज करोगे हैव। हैव की थर्ड फॉर्म क्या होती है, हैड, तो हैड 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 सही है। तो patients who have had previous heart attacks and those with cardiac failure are at a higher risk of having, मुझे कुछ डिफरेंस नहीं दिख रहा तीनों में। अच्छा, दोज यहां पर दोज दे विद लिखा है, नहीं होगा, दोज ऑफ कार्डियक फेलियर नहीं होगा, आंसर आ जाएगा फर्स्ट हमारा। तो आगे दो एरर थी, इसमें दे विद था और यहाँ ये दो ऑफ था, ये नहीं हो सकता, आंसर आ जाएगा first. Those who had previous have had previous heart attacks and those with cardiac failure are at a higher risk of having, ठीक है। 50th, we hope these measures, sorry, these measure will take us further to a good position. तो these plural है, अगर these plural है तो plural के साथ में कैसी नाउन लगाओगे, plural, तो यहाँ क्या हो जाएगा, मेजर्स, ठीक। एक बात, वी होप these मेजर की जगह क्या आएगा, मेजर्स होगा, मेजर नहीं होगा, तो वी होप these मेजर्स आएगा, ठीक है। पहली बात तो दोज मेजर नहीं हो सकता, मेजर्स आएगा, ठीक। विल टेकिंग नहीं हो सकता, विल टेक होगा, तो वी और सब्जेक्ट प्लूरल है तो वी होप ही आएगा, होप्स नहीं आएगा, आंसर आ जाएगा थर्ड। तो एलिमिनेट करके करोगे तो ज्यादा सही रहेगा। तो we hope these measures will take us further to a good position, ठीक, क्लियर हो गई बात यहां तक, ठीक है। तो इस video में हमने 50 क्वेश्चंस डिस्कस करे error correction के। अभी इसमें और भी क्वेश्चंस हैं तो 3-4 video और लग सकते हैं, इसमें हम लोग बाकी के रिमेनिंग क्वेश्चंस को हम लोग करेंगे। क्वेश्चंस बहुत ज़्यादा हैं इसलिए मैं बहुत ज़्यादा एक्सप्लेन नहीं कर रहा हूँ। अगर आपको कुछ नहीं समझ आ रहा है तो आपका बेसिक थोड़ा सा कमजोर है, उसके लिए आप लोग प्रीवियस ईयर सॉरी जो कंप्लीट कोर्स है वो जरूर देखो, उससे आपको ज़्यादा समझ आएगा, ठीक है। तो ये प्रैक्टिस सेशन है, इसमें चीज़ें क्विकली ही कवर की जाएंगी, बहुत ज़्यादा एक्सप्लेन करके नहीं कवर कर सकते हैं। आशा कर रहे हैं जितना आपको पढ़ाया है आपको समझ में आया होगा। तो हम मिलेंगे अगले video में, तब तक के लिए good bye, take care and have a very great day. Thank you so much, bye bye.